हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू का एक ऐसा फेस पैक जो आपकी स्किन की रंगत में सुधार तो करेगा ही साथी चेहरे के दाग दब्बे जुरियां और जायों को भी दूर कर देगा आलू स्किन की रंग पर दिखने लगेगा आलू स्किन वाइटनिंग का काम भी करता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आलू का फेस पैक बनाना सबसे पहले आपको चाहिए आलू का रस आलू का रस निकालने के लिए आपको आलू को अच्छे से वाश कर लेना है और फिर इसको कर्दू कस करके इसका जूस अलग कर लेना है अब इसके बाद इसमें एड कर देना है एक चमच चावल का आटा अगर आपको साफ सुन्दर और ग्लास स्किन अचीव करनी है तो आपको अपनी स्किन के रूटीन में चावल के आटे का इस्तमाल जरूर करना चाहिए चावल के आटे का इस्त चहरे की रंगत में सदार लाने, दाग धबे दूर करने और गड़श स्किन को हटाने में किया जाता है। चावल का आटा शकिन वाइटनिंग का कामभी करता है। इसके बाद इसमें एड़ कर देना है एक चमच मसूर की डाल का पाॉडर। मसूर की दाल स्किन पर लगाने से टैनिंग दूर होती है, दाग धब भी हलके होते हैं, पिग्मेंटेशन को दूर करने में भी मसूर की दाल का यूज किया जाता है मसूर की दाल स्किन पर एक क्लिंजर की तरह काम करती है मसूर की दाल का यूज, ओली और ड्राइ स्किन दोनों तरह की स्किन पर किया जा सकता है इसके बाद इसमें एड़ कर देना है एक चमच ऐलोवेरा जल ऐलोवेरा जल स्किन को मॉस्चुराइज करता है एलोवेरा स्किन को exfoliate करता है इसे चेहरे पर लगाने से स्किन पर melanin का production कम होता चला जाता है जिससे स्किन पर होने वाली जायां और जूरियां कम होने लगती है एलोवेरा में विटामिन E, विटामिन C और विटामिन A मौजूद होता है जो स्किन को glowing बनाता है अब इन सभी चीजों को बहुत ही अच्छे से mix कर लेना है और एक pack तयार कर लेना है सबसे पहले अपने face को wash कर लें अब अपने चेहरे और गर्दन पर तयार face pack को लगाएं और 20 मिनिट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दें अब हलके हलके हाथों से scrubbing करते हुए face को साफ कर लें और skin पर moisturizer का use जरूर करें हपते में 2-3 बार आप इसका use कर सकते हैं इसके इसमाल से आपकी तचा की रंगत में निखार आता है चेहरे की fine lines, काले गेरे, pimple के निशान और एकने की समस्या भी दूर होती है आप इसका use जरूर करें और result मेरे साथ share जरूर करें तो मिलती हूँ आपसे अपनी next video में तब तक के लिए thank you so much